चढ़ता जा रहा है। लू ने भी हाल बेहाल कर दिया है। मौसम वैज्ञानिकों का कहना है कि अभी राहत के कोई जल्दी आसार भी नजर नहीं आ रहे हैं। वहीं तापमान तेजी से बढ़ रहा है, गर्म हवाएं चल रही हैं, ऐसे में गर्मी से लोगों का बुरा हाल है। तो UTTAR PRADESH में प्रचंड गर्मी से लोग परेशान, कई जिलों में तापमान चवालीस डिग्री के पार पहुंचा और बरेली में तिरालीस डिग्री पहुंचा दिन का तापमान। तो प्रचंड गर्मी, बेतहाशा गर्मी, दिल्ली एन सी आर के इलाकों में भी बुरा हाल है। एक तरफ धूप, तेज धूप, लू का प्रकोप और दूसरी तरफ जो बिजली जो है वो भी अपनी जो लिकाचपी खेल रही है और आ रही है, कभी जा रही है। तो लोगों को काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। गर्मी को देखते हुए स्कूलों में भी छुट्टियां बढ़ा दी गई हैं। तो UTTAR PRADESH में प्रचंड गर्मी से लोग बेहाल हैं और एक तरफ लू से भी बचने के लिए किस तरीके से गाइडलाइंस भी जारी की गई हैं। तो कई जिलों में तापमान चवालीस डिग्री के पार पहुंच गया और आने वाले दिनों में ये तापमान धीरे धीरे कहीं ना कहीं और बढ़ सकता है। तो दिल्ली एन सी आर के इलाकों में भी लोगों का बुरा हाल है। जब दोपहर में तो निकलना बिल्कुल दूभर हो गया है, जो लोग बहुत ज़रूरी काम है वो ही निकल रहे हैं। तो UTTAR PRADESH के जो अधिकतर जो ज़िले हैं वो सबसे ज़्यादा गर्मी से प्रभावित हैं। तो दिल्ली एन सी आर में भी किस तरीके से लू के थपेड़े जो हैं वो लोगों को झेलने पड़ रहे हैं, जो बहुत ज़रूरी काम है किस तरीके से उन लोगों को निकलना भी पड़ रहा है। और UTTAR PRADESH में प्रचंड गर्मी से लोग बेहाल हैं। उफ ये गर्मी, हाय ये गर्मी, अब लोग हर तरफ यही कर रहे हैं। तो अपनी अपनी तरीके से लोग उपाय कर रहे हैं। कोई छाता लेकर के चल रहा है, कोई मुंह पे स्कार्फ बांध करके चल रहा है, लड़कियां दुपट्टा बांध करके निकल रही हैं। लोग बहुत ज़रूरी काम से ही निकल रहे हैं। लेकिन UTTAR PRADESH के अधिकतर जिलों में लगातार लू जारी है और लू का प्रकोप लगातार जारी है। तो आने वाले दस दिनों में बारिश की भी कोई फिलहाल हाल फिलहाल संभावना नजर नहीं आ रही है। तो सूरज की तपिश के साथ पारा लगातार बढ़ता जा रहा है। बढ़ता तापमान लोगों को कहीं ना कहीं परेशान कर रहा है। तो दिल्ली एन सी आर सहित UTTAR PRADESH के तमाम जिले जो है जहां पर गर्मी का प्रकोप बेहद गर्म नजर आ रहा है। और इस वक्त हमारे तमाम संवाददाता हमारे साथ जुड़ गए। हमारी सहयोगी दिल्ली से स्वाति जुड़ गई हैं और साथ ही साथ लखनऊ से हमारे संवाददाता सीमाब नकवी भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं और साथ ही साथ हमारे साथ एस एस झा भी हैं झांसी से और इसी बीच हमारे साथ फिरोजाबाद से जितेंद्र भी हमारे साथ जुड़े हैं। सबसे पहले दिल्ली एन सी आर में खबर का रुख करेंगे जहां पर गर्मी का प्रकोप किस तरीके से जारी है। स्वाति, गर्मी तो बेतहाशा हो रही है, इसी तरीके से अभी हाल फिलहाल निजात मिलती नजर नहीं आ रही, क्यों स्वाति?
जी बिल्कुल, देखिए आलोक, चिलचिलाती हुई धूप है और इस धूप में लोग नहीं निकल रहे हैं। इसी वजह से अगर दिल्ली एन सी आर की बात करते हैं तो दोपहर के वक्त खास तौर पर लोग अपने घरों में ही रहना पसंद कर रहे हैं, क्योंकि आप मेरे पीछे भी तस्वीर देखेंगे, इंडिया गेट पर इस वक्त हम मौजूद हैं और इंडिया गेट वो जगह जहां पर अलग अलग जगहों से लोग पहुंचते हैं घूमने के लिए।
हम्म
लेकिन धूप इतनी ज्यादा है दिल्ली में, तापमान इतना ज्यादा है कि लोग नहीं पहुंच रहे हैं। तस्वीरें एक बार आपको दिखा देते हैं कि आप देखेंगे कि इंडिया गेट पर सन्नाटा पसरा हुआ है, कम से कम लोग आपको नजर आएंगे। लेकिन ये वो जगह है जहां पर बड़ी संख्या में लोग पहुंचते हैं घूमने के लिए, दूर दराज से लोग आते हैं इंडिया गेट, लेकिन सन्नाटा है यहाँ पर पसरा हुआ और इसकी वजह सिर्फ दिल्ली की गर्मी है जो लगातार बढ़ती जा रही है। तापमान की बात करते हैं तो चालीस डिग्री से ज्यादा तापमान दिल्ली का है और अभी मौसम विभाग ने यह अनुमान जताया है कि ये तापमान में बढ़ोतरी दर्ज की जाएगी। इसके साथ ही कई जगहों पर तो दिल्ली एन सी आर में तापमान पैंतालीस डिग्री के आसपास पहुंच गया है और जो हवा चल रही है उसमें भी गर्म हवा आलोक है, जिससे लोग परेशान हैं। और इसके साथ ही अगर हम बात करें तो मौसम विभाग ने यह अनुमान जताया है कि पंद्रह और सोलह तारीख को हल्की से मध्यम बारिश दिल्ली एन सी आर में हो सकती है। उस दौरान राहत दिल्ली वालों को हल्की मिल सकती है, लेकिन फिलहाल गर्मी से राहत मिलने वाली नहीं है। जून का महीना ऐसे ही गर्मी से लोगों को परेशान करेगी और तापमान में लगातार बढ़ोतरी दर्ज की जाएगी।
बिल्कुल, और लोगों को भी कहीं ना कहीं बारिश का इंतजार है। स्वाति, मैं आपके पास आऊंगा। सीमाब नकवी हमारे सहयोगी हमारे साथ जुड़े हैं। सीमाब, उफ ये गर्मी, हाय ये गर्मी, अब तो हर तरफ यही आवाज सुनाई दे रही है। सीमाब।
जी बिल्कुल, आपको बताएं कि गर्मी में जो है वो लोग बेतहाशा परेशान हैं, बेहाल हैं, बच्चे घरों से जो है वो नहीं निकल रहे हैं। हालांकि उत्तर प्रदेश में जो छुट्टी है गर्मियों की वो बढ़ा दी गई है सरकारी स्कूलों में, लेकिन जो लोग घूमने वाले हैं, बाहर निकलने वाले हैं, उनके लिए कहीं ना कहीं ये जो है वो आफत मची हुई है। क्योंकि अभी क्या फ़िलहाल की बात की जाए तो लखनऊ का जो तापमान है वो इकतालीस से बयालीस डिग्री के बीच में है और फिलहाल किसी भी तरह की कोई राहत मिलने की उम्मीद नज़र नहीं आ रही है। तमाम तरह के लोग जतन कर रहे हैं, जो लोग अपने बच्चों को लेके निकल रहे हैं वो ऐसी गाड़ियों में निकल रहे हैं और जो लोग जिनके पास ये सब सुविधाएं मुहैया नहीं है वो ले जा रहे हैं। तो अपने महिलाएं अपने पल्लू के आंचल में छुपाए हुए छोटे बच्चों को ले लिए नज़र आती हैं, गाहे बगाए सड़कों पर बच्चों के साथ जो है वो छाता लेके लोग चल रहे हैं ताकि धूप कम असर करे। इसी तरह से गर्मी का आलम ये है कि जो सड़कों पर लोगों की चहल पहल है वो खासी कम नज़र आ रही है। इस वक्त हम विक्रमादित्य मार्ग पर मौजूद हैं, चिलचिलाती धूप है तेज़ी से और तमाम लोगों के यहाँ पे आने का सिलसिला भले जारी है, लेकिन देख सकते हैं आप कि चार पहिया वाहन से लोग ज़्यादा निकल रहे हैं, बाकी लोग जो है वो कम निकल रहे हैं। तो ये तस्वीरें ये विक्रमादित्य मार्ग की दिखा रहे हैं और लोग चाहते हैं कि जल्दी से जल्दी काम निपटाकर अपना घर की तरफ पहुंचें ताकि जो है वो घर पर सुकून से रहें, आराम से रहें। जो दफ्तर में काम करने वाले लोग हैं वो दफ्तर में रहना पसंद कर रहे हैं। हालांकि जो बाहर निकलना है, जिनको काम में दुश्वारियां हो रही हैं, उनके साथ बड़ी समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है। जूस की दुकान हो, गन्ने का रस हो या फिर पना हो, तो इन सब दुकानों पे जो है वो भीड़ ज़्यादा नज़र आ रही है, लोग इनकी तरफ ज़्यादा जा रहे हैं और यही लिक्विड पदार्थ जो है वो लोग ले रहे हैं।
जी
गर्मी से बचाने के लिए तरह तरह से लोग उपाय कर रहे हैं, लेकिन अभी फ़िलहाल जो बताया जा रहा है गर्मी का प्रकोप लखनऊ में कम होने वाला नहीं है।
बिल्कुल
आलोक।
बिल्कुल अंदाजा लगाया जा सकता है, लगातार तापमान बढ़ता नजर आ रहा है। बयालीस से तैंतालीस डिग्री बताया जा रहा है लखनऊ का तापमान। सीमा, मैं आपके पास आऊंगा एक बार फिर से, और लेकिन अब हम झांसी संवाददाता एस एस झा के पास रुख करेंगे। एस एस झा, जिस तरीके से गर्मी का प्रकोप नजर आ रहा है, लोग किस तरीके से झांसी में, आपके शहर में, आप जहां पर हैं वहां पर किस तरीके से बचाव करते नजर आ रहे हैं?
देखिए, झांसी की बात करें तो झांसी का तापमान अभी बयालीस चल रहा है हालांकि, लेकिन दो दिन पहले की बात करें तो दो दिन पैंतालीस के पार कर गया था। लेकिन गर्मी इतना भीषण है, लोग अपने घरों से जो निकलते हैं तो गमछा लेकर निकलते हैं, अपने साधनों से निकलते हैं, अपनी कार में निकलते हैं। लेकिन आपको बता दें, इस समय हम महारानी लक्ष्मीबाई जो किला है देख सकते हैं, यहाँ पर सन्नाटा पड़ा हुआ है। इसी रोड पर तमाम लोग हैं जो घूमने के लिए सुबह से निकलते हैं और लेकिन आज का आज का देख सकते हैं यहाँ पर सन्नाटा जो निकला है, तमाम लोग हैं जो गाड़ियों से निकल रहे हैं यहाँ पर। और दुकानें आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जूस की दुकानें जो लगाई गई हैं, तमाम लोग भी हैं हमारे साथ के लिए आए, इनसे भी बातचीत कर लेंगे। और जिस तरह की गर्मी तेज पड़ रही है और किस तरीके की गर्मी पड़ रही है, इनसे भैया से जान लेते हैं। भैया कहाँ से आए आप?
सर लोकल झांसी से हूँ।
अच्छा, कैसा मतलब गर्मी पड़ रहा है, आप जूस का सहारा ले रहे हैं,
हाँ सर, गर्मी तो बहुत है, फोर्टी टू पार हो रहा है, तो गर्मी तो सर है। इसी चक्कर में कैसा
कैसे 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 कर रहे हैं आप गर्मी को?
सर, काम के चक्कर में निकलना पड़ता है, मजबूरी हमारी। इसी इसी पीरियड के चक्कर में हम लोग बाहर निकले हैं, बाकी तो।
आप भी आप भी आए हैं,
हम लोग तो गर्मी में जूस पी के काम चला रहे हैं, क्योंकि जीना है तो पीना है और पीना है तो भाई जीना ही है, क्योंकि जूस पी रहे हैं, अनार का सबका जूस पी रहे हैं, तभी इतनी बॉडी बना रहा है। और गर्मी बहुत तेज़ है और तापमान बहुत ज़्यादा हो रहा है, कोई निकल नहीं रहा बाहर और कहीं गिराकी नहीं।
देख सकते हैं कि हमारे साथ दुकानदार भी हैं, इनसे पूछेंगे। आज तो दुकान
जी बिल्कुल, मैं आपके पास आऊंगा एस एस झा। और जितेंद्र हमारे संवाददाता फिरोजाबाद से जुड़े हुए हैं, जितेंद्र के पास रुख करेंगे। जितेंद्र, लगातार कहां कितना तापमान है ये भी हम अपने दर्शकों को दिखा रहे हैं। फिलहाल गर्मी से किस तरीके से राहत मिले, बड़ी बात अब यह है क्योंकि हाल लोगों का जो है वो बेहाल हो रखा है। जितेंद्र।
देखिए आलोक जी, एक वो फिल्म का गाना याद आ गया कि सैया जेठ की दोपहरी में सैया पाँव जले हैं। तो ये अब जेठ के बाद बैसाख की दोपहरी है और इससे केवल पाँव नहीं पूरा जिस्म जलता जा रहा है। आप देख रहे हैं कि मेरे पीछे कैसे पसरा सन्नाटा हुआ है, छाया हुआ है। और दस बजे से और शाम चार बजे तक जो सर, भीषण गर्मी है, एकदम तपती हुई धूप है, कोई निकलना नहीं चाहता। लोग गमछे का प्रयोग करते कर रहे हैं जगह जगह, जहां लगता है कि कहीं छाया मिलेगी वहां रुक जाएंगे। खास बात मैंने ये अनुभव की कि सरकारी इमारतें जहां जहां हैं, मैं एस पी सिटी कार्यालय के बाहर खड़ा हूं, जो वृक्ष छायादार, इनके नीचे खड़े होकर थोड़ा सुकून जरूर मिल रहा है।
हम्म
लेकिन अधिकांश जो सन्नाटा पसरा है, ये एक्सप्रेस सॉरी हाईवे है, यहाँ कोई निकलना नहीं चाहता।
जी जी
कोई निकलता भी है तो गमछे से मुंह बांधे है, कोई आ, छतरी लगाए है।
जी
कुल मिलाकर जो गर्मी का सितम है, चिड़चिड़ाती हुई एकदम सड़ी हुई गर्मी पड़ रही है, उससे लोग परेशान हैं।
हम्म
बिजली कटौती है, नगर निगम ने कोई व्यवस्थाएं नहीं की है।
जी
नगर निगम को यात्री छादक केंद्र बनाने चाहिए थे, नहीं बनाए गए, जिसका खामियाजा आम जन को भुगतना पड़ रहा है।
जी
नेता चुनाव जीते, जीतने के बाद अपने अपने ए सी वाले कार्यालय में बैठे हैं, लेकिन जनता के लिए कोई व्यवस्था नहीं गई।
जी बिल्कुल, जनता की आखिर चिंता किसको है जितेंद्र।
पानी के पीने की व्यवस्था नहीं है, कहीं यात्री छादक केंद्र नहीं है, कहीं कोई ऐसी व्यवस्था नहीं है कि जो।
लेकिन एक बात है, सारी कवायद एक तरफ जितेंद्र, लेकिन बड़ी बात है कि आपका जो देसी स्टाइल है वो बड़ा पसंद आ रहा है गमछे वाला। फिलहाल स्वाति आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया और सीमा आपका भी और एस एस आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। खबरों में आगे बढ़ेंगे। देश के तिरालीस स्थानों पर आज केंद्र सरकार की तरफ से।